Hello students, welcome back. और फिर से एक लास्ट एक्सरसाइज आने वाली है हमारी, एक्सरसाइज 3.2, सॉरी 3.3, 3.2 तो हमारी कंप्लीट हो गई है। 3.3 एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे आज से हम, और इसमें क्वेश्चन नंबर 1 से शुरू करेंगे। देखो क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 1 में, solve the following pair of linear equation by the elimination method substitution. मतलब कि एक ही क्वेश्चन को आपको दोनों तरीके सॉल्व करना है। वैसे तो आप दोनों में आंसर तो सेम आना ही है, तो ऐसा इशू नहीं है, आप दोनों में से कोई एक ही मेथड कर सकते हैं। बट यहाँ हमें दोनों मेथड बोले तो मैं एक एक पार्ट सॉल्व करके बताऊंगा आपको दोनों मेथड से, तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा सब्स्टिट्यूशन मेथड, एलिमिनेशन मेथड। ठीक है, जैसे कि फर्स्ट वाले पार्ट की बात करते हैं, एक एक पार्ट बनाएंगे, एक एक सेपरेट सेपरेट वीडियो लेक्चर। ठीक है, फर्स्ट वाले पार्ट को देखो। अब मैंने आपको क्या सिखाया, पहले एलिमिनेशन मेथड कर रहा हूं मैं। ठीक है, ये इक्वेशन मेरी 1 है, ये इक्वेशन 2 है। मैं कर रहा हूं पहले एलिमिनेशन मेथड। अब मेरी बात सुनो, मैंने क्या बताया था, कॉफिशिएंट सेम करना। देखो y का कॉफिशिएंट 1 है, y का कॉफिशिएंट 3 है। क्या करूं, इसको 3 से मल्टीप्लाई कर दूं ताकि ये प्लस का 3y, ये माइनस का 3y। आप इसको 2 से भी कर सकते हो, तो ये 2x और 2x, फिर आपको लेकिन क्या करना पड़ेगा, सब्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा सब्सट्रैक्ट, क्योंकि इन दोनों के साइन सेम है टाइम साइन, लेकिन मेरे यहाँ पे देखो डिफरेंट साइन है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, multiply equation 1 by 3 करो मल्टीप्लाई। ये 3x हुआ, ये 3y हुआ और ये 3 5 15 हुआ। इस पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर दिया 3 से, इन शॉर्ट ये मेरी इक्वेशन 3। अब मुझे 2 और 3 इक्वेशन लेनी है, क्या करूं मैं, ऐड इक्वेशन 2 एंड 3, केवल ऐड करना है आपको। करो 2x minus 3y equals to 4, 3x plus 3y equals to 15, cancel out 5x, 15 और 4 कितना हो गया सर, 19 हो गया। तो x का वैल्यू कितना हो गया, ये कंप्लीट कट नहीं रहेगा, 3y हुआ, एक मिनट, तो फर्स्ट इक्वेशन में मल्टीप्लाई किया 3x 3y 3 5 15, और ये रहा 2x minus 3y, cancel out, 2 और 3 5 नहीं कट नहीं हो रहा है, ये 4 और 5 15, 4 19, हाँ ठीक है। x का वैल्यू कितना निकल गया, 19/5 निकल गया सर। ठीक है, अब क्या करना है सर, किसी में ही पुट कर दो तीनों में जहां आपको सही लगे। ठीक है, put value of x in equation 1 में पुट करता हूं मैं। x की जगह मैंने पुट किया 19/5 plus y equals to this one, LCM लेंगे हम पहले तो 19 plus 5y divide by 5, cross multiply होगा 19 plus 5y, 5 5 25, 25 minus 19 25 में से 9 गया तो 6, y का वैल्यू आ गया 6/5। अब देखो एक तरीका और है इनको चेक करने का, क्या आप x और y की दोनों की वैल्यू यहाँ पुट करके देखो, x और y की दोनों की वैल्यू यहाँ पुट करके देखो, मैं वेरीफाई करके बताता हूँ एक बार आपको ना इस क्वेश्चन के लिए। वेरीफाई कैसे करेंगे, x plus y equals to 5 है ना, इसमें पुट करो, x की वैल्यू 19/5 और इसकी 6/5, 5 आना चाहिए, 19 और 6 ऐड कर लो डायरेक्टली, एलसीएम तो क्या आएगा इनका 5 ही आना है, 19 एंड 6 कितना हो जाएगा आपके पास 25, 5 5 ज़ा 25, देखो 5 इक्वल्स टू 5 आ रहा है क्या, हाँ, तो ये हैंड्स प्रूव हो गया। इस तरीके से आप चेक कर सकते हो आपके आंसर सही है या गलत है। अब इसी क्वेश्चन को मैं सब्स्टिट्यूशन मेथड से करूंगा, ठीक है सर, एक मिनट, सब्स्टिट्यूशन मेथड, दोनों के आंसर सेम आना चाहिए, ठीक है। फ्रॉम इक्वेशन 1, ये इक्वेशन 1 है, ये इक्वेशन 2, क्या होगा equation 1, x equals to 5 minus y, x equals to 5 minus y, put, इसको मैं 3 मान रहा हूँ, पुट इक्वेशन 3 इक्वेशन 2, इसमें पुट करेंगे, इससे निकालें तो इसमें पुट करो। इक्वेशन क्या है, 2x minus 3y equals to 4 है, x का वैल्यू पुट करो 5 minus y minus 3y, 2 5 ज़ा 10, 2y 3y, कितना हो जाएगा देखो ये हो गया 5y, ये हुआ 4, अब 10 को वहाँ भेज दो, minus 5y equals to 4 minus 10, कितना हो जाएगा ये कैंसिल आउट होके y की वैल्यू आ गई है 6/5। देखो पहले भी y की वैल्यू 6/5 ही आई थी ना। अब क्या करें सर, अब y equals to 6/5 put in equation, किसी में पुट कर दो, मैं 3 में पुट कर रहा हूँ, x equals to 5 minus 5, 5 minus 6/5, 5 5 ज़ा 25 माइनस 6 5 5, समझ में आया ना, 5 5 25, और ये माइनस कर दिया, 25 में 6 जाएगा कितना बचेगा सर 19/5। अब बताओ आया क्या समझ में, देखो x का वैल्यू 19/5 है ना, ये देखो ये रहा 19/5, तो ये दोनों आंसर हमारे मैच कर गए हैं और ये कंप्लीट हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 1 का पार्ट 1। दोनों मेथड सॉल्व कर दिया मैंने, सब्स्टिट्यूशन से भी एलिमिनेशन। I hope clear होगा, फिर भी कोई डाउट लगे तो कमेंट सेक्शन में बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, गुड बाय।